हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं संजना और मैं स्वागत करती हूं आपका हमारे चैनल avyud academy में, जहां पर हम घर बैठे बिना किसी इन्वेस्टमेंट के आप कैसे data entry की जॉब करके पैसे कमा सकते हो वो हम बताते हैं, आप तक Jobs पहुंचाते हैं। तो दोस्तों आज मैं बात करने वाली हूँ पांच home based job की। तो दोस्तों चलिए पहली जॉब की तरफ बढ़ते हैं। तो पहली जॉब की तरफ बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ, जैसे कि लॉकडाउन का टाइम है और कोरोना की वजह से लोग घर में बैठे हैं और प्लीज़ अपनी साफ़ सफाई का बिल्कुल ध्यान रखिएगा। और तो अब फर्स्ट जॉब की बात करते हैं हम, जो कि है data entry टाइपिस्ट की। तो जो कंपनी प्रोफाइल की अब आगे बात करने जा रहे हैं, तो जो कंपनी है वो है सॉफ्ट इन सॉल्यूशंस। एक्सपीरियंस की अगर मैं बात करूं तो फ्रेशर्स टू वन ईयर्स है, तो एक अच्छा चांस है फ्रेशर्स के लिए अप्लाई करने के लिए। और वहीं सैलरी की बात करूं तो 1.5 मिनिमम और मैक्सिमम 4.5 लाख है पर ईयर। लोकेशन आपकी रहेगी बैंगलोर, नोएडा, चेन्नई। अदरवाइज आप ओवरऑल India से अप्लाई करने के लिए एलिजिबल रहोगे। वहीं मैं जॉब डिस्क्रिप्शन की बात करूं दोस्तों, तो ये Full Time है और part time job है home based की। तो आप डिपेंड करता है कि आप क्या चुनना चाहते हो। अगर आप कॉलेज गोइंग स्टूडेंट हो, हाउस वाइफ हो, तो आपके लिए एक अच्छा चांस है यहाँ पे अप्लाई करने के लिए। तो यहाँ पे जो जॉब निकली है वो है फॉर्म फिलिंग की, home based typing jobs निकली हैं, copy paste की जॉब निकली है। तो data entry में जितनी रिक्वायरमेंट्स होती हैं वो सारी यहाँ पे निकाली गई हैं। तो वैसे तो हमें Part Time, मतलब कंपनी को Part Time ही चाहिए और लोकेशन ओवरऑल India रहेगी। और सैलरी की बात करूं अगर मैं पर मंथ वाइज, क्योंकि मैंने पहले ईयर के बारे में बताया था आपको ईयर वाइज सैलरी क्या थी, तो आपकी महीने में मिलने वाले हैं 13,400 मिनिमम और मैक्सिमम 26,200। तो दोस्तों चलिए अब जॉब इन्फो की बात करते हैं हम आगे। तो डिपार्टमेंट आपका रहेगा data entry और इंटरनेट मार्केटिंग, इंडस्ट्री आपकी रहेगी बीपीओ और कॉल सेंटर। तो दोस्तों आगे हम बात करने जा रहे हैं एजुकेशन की। अगर आप ग्रेजुएट हो, पोस्ट ग्रेजुएट हो, तब भी आप एलिजिबल हो अप्लाई करने के लिए। और अगर आप नहीं भी हो, अगर आप टेंथ ट्वेल्थ पास हो तो भी मत घबराओ, आप आराम से अप्लाई कर सकते हो। की Skills की बात करूं, जो कि बेसिकली हर जॉब का मेन मोटिव होता है, तो वो आपको चाहिए, आपको टाइपिंग स्पीड आपकी अच्छी होनी चाहिए, बिकॉज आप data entry की जॉब जो है करने वाले हो आराम से। इंटरनेट की आपको नॉलेज होनी चाहिए और computer operator आप रहोगे। तो दोस्तों दूसरी जॉब की तरफ बढ़ते हैं। तो दूसरी जॉब फॉर्म फिलिंग की है, ये भी data entry एग्जीक्यूटिव की ही जॉब है एक तरह से, जो आप घर बैठे करने वाले हो। कंपनी प्रोफाइल की तरफ बढ़ें तो जो कंपनी रहेगी वो है ऋषिका सॉफ्टेक सॉल्यूशंस। एक्सपीरियंस जो कि मेनली होता है तो फ्रेशर्स टू थ्री इयर्स है। सैलरी रहेगी वन लाख मिनिमम और मैक्सिमम सिक्स लाख पर एनम और लोकेशन आपकी रहेगी गोरखपुर और नोएडा। तो दोस्तों वैसे तो आप ओवरऑल India से अप्लाई कर सकते हो। वहीं मैं अगर जॉब डिस्क्रिप्शन की बात करती हूँ आगे, तो यहाँ पे part time job कर सकते हो फ्रीलांस की data entry की, क्योंकि वैसे भी आप खुद के बॉस होते हो, आप आराम से जॉब कर सकते हो, कोई एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं है, फ्रेशर हो तो भी अप्लाई कर सकते हो। पेमेंट की बात करूँ तो आपको मंथली और वीकली पेमेंट मिलेगी, कोई बाउंडेशन नहीं होगी आपको यहाँ पे काम करने के लिए। तो टारगेट लेस प्रोजेक्ट्स दिए जाएंगे आपको, जिसको आप आराम से कंप्लीट कर सकते हो। कुछ टाइम दिया जाएगा उतने में, जब आप कंफर्टेबल हो तब काम करके आप इजीली प्रोडक्ट जो है अपनी जो data entry का काम है वो करके आप कंपनी को दे सकते हो। वहीं मैं जॉब की बात करूँ तो यहाँ पे चार जॉब्स निकाली गई हैं और सैलरी की बात करूँगी पर मंथ के हिसाब से तो यहाँ पे डाटा टाइपिस्ट प्रोजेक्ट की पहली जॉब निकाली गई है, जिसमें सैलरी आपकी रहेगी टेन थाउजेंड मिनिमम और मैक्सिमम फिफ्टी थाउजेंड पर मंथ। और प्रोजेक्ट्स आपको जो है दो महीने में कंप्लीट करना होगा, जैसे कि मैंने आपको बताया कोई बाउंडेशन नहीं होगी। पांच वैकेंसी निकली हैं, तो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है हाउसवाइफ्स के पास यहाँ पे अप्लाई करने के लिए। वहीं मैं दूसरी जॉब की बात करूँ तो एक्सेल न्यूमेरिक एंट्री प्रोजेक्ट है, जिसमें आपको टेन थाउजेंड मिनिमम और मैक्सिमम एटी थाउजेंड मिलने वाला है पर मंथ। दो महीने में ही आपको प्रोजेक्ट पूरा करना पड़ेगा और यहाँ पे पंद्रह वैकेंसीज निकली हैं। वहीं अगर मैं तीसरी की तरफ बढ़ती हूँ जो निकली हैं data entry की जी जॉब में, तो twelve box form filling job है ये, जिसमें आपको सैलरी दी जाएगी टेन थाउजेंड मिनिमम और मैक्सिमम थर्टी थाउजेंड पर मंथ। दो महीने के प्रोजेक्ट रहेंगे आपके यहाँ इसमें और पंद्रह लोगों के लिए ये वैकेंसी निकली है। वहीं चौथी जॉब की बात करूँ तो मैनुअल हैंड राइटिंग प्रोजेक्ट है, सैलरी आपकी रहेगी टेन थाउजेंड मिनिमम और maximum twelve thousand per month. Project दो महीने आपको काम करना है, वैकेंसी आपकी पंद्रह रहेगी इसमें और आप आराम से अंडरस्टैंड कर सकते हो इजीली। जॉब इन्फो की मैं बात करती हूँ तो डिपार्टमेंट आपका रहेगा self employed freelance data entry और इंडस्ट्री टाइप है बीपीओ और कॉल सेंटर। और वहीं एजुकेशन की बात करते हैं आगे दोस्तों, तो आप ग्रेजुएट हो, पोस्ट ग्रेजुएट हो तो भी अप्लाई कर सकते हो। अदरवाइज की स्किल्स की मैं बात करूँ तो आपके computer operator करना आना चाहिए, बैक ऑफिस की जॉब है, टाइपिंग स्पीड आपकी अच्छी होनी चाहिए और साथ ही आप कम पे कंप्यूटर data entry प्रोजेक्ट पे काम करोगे। टेन ट्वेल्थ पास हो तब भी एलिजिबल हो अप्लाई करने के लिए, तो यार अप्लाई करो ना। तो चलिए तीसरी जॉब की तरफ बढ़ते हैं। तो ये भी data entry की जॉब है। साथ ही कंपनी प्रोफाइल की अगर मैं बात करूँ तो मीनान शिखा सॉफ्टेक सॉल्यूशन प्राइवेट लिमिटेड, तो ये प्राइवेट लिमिटेड कंपनी में आप काम करने वाले हो। अगर आप जुड़ते हो तो घर बैठे काम करने के लिए। और एक्सपीरियंस की अगर बात की जाए तो फ्रेशर्स टू फोर इयर्स है। सैलरी की मैं बात करना चाहूँगी तो यहाँ पर एनम पे आपको सैलरी मिलेगी वन पॉइंट फाइव लाख मिनिमम और मैक्सिमम फोर पॉइंट फाइव लाख। वहीं मैं अगर आपसे बात करूँ जॉब डिस्क्रिप्शन की तो ये कंपनी है जो रजिस्टर्ड है मिनिस्ट्री में ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स में और data entry का वर्क आप करने वाले हो। कैंडिडेट के पास सिर्फ दो चीज़ें होनी चाहिए, लैपटॉप या डेस्कटॉप, जो भी है इनमें से तो अच्छे से काम कर सकते हो। और एम एस ऑफिस की उसको नॉलेज होनी चाहिए, इसमें उसको वर्ड और एक्सेल की नॉलेज होनी चाहिए, प्लस उसको इंटरनेट की थोड़ी बहुत नॉलेज होनी चाहिए। तो मैं प्रोजेक्ट्स की बात करना चाहती हूँ जो यहाँ पे मिलने वाले हैं आपको, और जो ऑफर लेटर होगा वो आपकी मेल के थ्रू सेंड कर दिया जाएगा आपके जीमेल पे।
तो यहाँ पे प्रोजेक्ट्स जो रहेंगे वो medical content writer first, second is data entry in Excel sheet, third is manual writing projects, fourth is USA EDU survey project and fifth is digital parts form filling and the sixth is data processing. तो दोस्तों आप समझ सकते हो कि यहाँ पे आपको प्रोजेक्ट्स मिलते हैं, डिपेंड करता है कि आप कौन सा प्रोजेक्ट चुन, चुनना चाहते हो अपनी मर्जी के अकॉर्डिंग। वहीं जॉब इन्फो की बात करूँ तो पोस्ट आपकी data entry operator की रहेगी, टाइप जॉब टाइप आपका work from home है, ट्वेंटी वैकेंसी निकली है यहाँ पे और टाइपिंग स्पीड मोस्टली आपकी ट्वेंटी वर्ड पर मिनट से लेके मिनिमम और मैक्सिमम थर्टी वर्ड पर मिनट होनी चाहिए। ये काम आप छः घंटे में करना चाहते हो, आठ घंटे में करना चाहते हो घर में रह के, वो आप पे डिपेंड करता है। वर्क टाइप आपका रहेगा ऑफलाइन, बट इंटरनेट की रिक्वायरमेंट है डाटा को ट्रांसफर करने के लिए सिर्फ और सिर्फ। तो जिनके पास घर में इंटरनेट नहीं लगा हुआ है ब्रॉडबैंड, वो आराम से अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हैं, क्योंकि उनको सिर्फ डाटा सेंड करने के लिए ही इंटरनेट की रिक्वायरमेंट है। बाकी वैसे देखा जाए तो ऑफलाइन data entry की जॉब रहेगी। एजुकेशन की बात करूँ तो ग्रेजुएट हो, पोस्ट ग्रेजुएट हो तो आप अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हो, अदरवाइज टेंथ ट्वेल्थ पास हो तब भी आप अप्लाई कर सकते हो। वहीं की स्किल्स की बात करूँ तो टाइपिंग स्पीड आपकी अच्छी होनी चाहिए, वो आप किसी भी सॉफ्टवेयर से कर सकते हो। data entry operator रहोगे आप, आप कंप्यूटर पे काम करने वाले हो तो कंप्यूटर की नॉलेज होनी मस्ट है। तो अब हम चौथी जॉब की तरफ बढ़ते हैं। जो चौथी जॉब है वो भी data entry operator की है, क्योंकि आज मैंने पांचों जॉब आपको data entry operator की बताने वाली हूँ यहाँ, क्योंकि हाउस वाइफ्स हैं या जो Job seekers हैं उनके पास अपॉर्चुनिटी नहीं होती ज़्यादा, क्योंकि उनके पास खास करके स्टूडेंट्स के पास जिनके पास इस टाइम प्रेशर है कि वही काम नहीं करता, अब लॉकडाउन हो गया है, कोरोना आ गया तो अब क्या करेगा, तो ऐसे क्वेश्चंस आपके पास आते रहेंगे। तो आप प्रिपेयर रहिए। साथ ही अगर आप data entry की जॉब करते हो तो आप इन क्वेश्चन से बच सकते हो, क्योंकि आप घर बैठे अपने अकॉर्डिंग काम करना होता है। तो चलिए दोस्तों कंपनी प्रोफाइल की बात करते हैं। कंपनी जो है वो है रेफरल इंटरव्यू, और एक्सपीरियंस की बात करें तो फ्रेशर्स टू टू इयर्स है। सैलरी की बात करूँ तो वन लाख है मिनिमम और मैक्सिमम है टू लाख पर एनम। और लोकेशन आपकी रहेगी बैंगलोर, चेन्नई, नोएडा। वैसे तो आप ओवरऑल India से अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हो। तो दोस्तों चलिए अब आगे जॉब डिस्क्रिप्शन के बारे में बात करते हैं। तो data entry की जॉब रहेगी, आप घर पे बैठ करके काम कर सकते हो। तो टू टाइप की जॉब आपको यहाँ मिल रही है, Part time और Full Time. डिपेंड करता है कि आप कैसे काम करना चाहते हो। ड्यूरेशन रहेगी आपकी फाइव आवर्स पर डे काम करने की, जिसमें आपको छः हज़ार मिलेंगे। और साथ ही अगर मैं बात करूँ Full Time की तो आठ घंटे की ड्यूरेशन रहेगी, बारह हज़ार आपको इन हैंड दिए जाएंगे। आप पाँच दिन काम करोगे, सैटरडे संडे आपका ऑफ रहेगा। बस आपकी टाइपिंग स्पीड अच्छी होनी चाहिए। आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तब भी आप ज्वाइन कर सकते हो, लेकिन ज़रूरत अभी है तो आप जल्द से जल्द ज्वाइन कर लो। और साथ ही जॉब इन्फो की बात करूँ अगर मैं तो डिपार्टमेंट रहेगा आपका बैक ऑफिस ऑपरेशंस और इंडस्ट्रियल टाइप रहेगा आपका बीपीओ कॉल सेंटर। एजुकेशन अगर आप ग्रेजुएट हो, पोस्ट ग्रेजुएट हो तब भी अप्लाई कर सकते हो, अदरवाइज रिक्वायरमेंट नहीं है। टेंथ पास हो, ट्वेल्थ पास हो तब भी एलिजिबल हो अप्लाई करने में।
की स्किल्स की अगर हम दोस्तों बात करते हैं तो आपकी टाइपिंग स्पीड अच्छी होनी चाहिए, ऑब्वियसली data entry की जॉब है तो। एम एस ऑफिस में आपको एक्सेल और वर्ड की नॉलेज होनी चाहिए, आप कंप्यूटर data entry operator रहोगे। तो पांचवी जॉब की बात करने जा रहे हैं हम, तो जो जॉब रहेगी वो data entry टाइपिंग की रहेगी। साथ ही कंपनी की बात करूं मैं तो कंपनी ऐसा टेक्नोलॉजी एंड सॉल्यूशंस है। Experience freshers to one years है। वहीं सैलरी की बात करूं तो वन लाख है minimum, maximum six lakh per year. और साथ ही लोकेशन आपकी रहेगी बैंगलोर, चेन्नई, नोएडा। अगर आप ओवरऑल India से अप्लाई करना चाहते हो किसी भी स्टेट से तो भी आप एलिजिबल हो अप्लाई करने के लिए। तो दोस्तों चलिए अब आगे बढ़ते हैं हम और जॉब डिस्क्रिप्शन की बात करेंगे। तो यहाँ पर आपके लिए कंपनी ने आपको दो टाइप की जॉब निकाली गई है। तो वैसे तो एसएमएस सेंडिंग का वर्क है तो पाँच मिनट का है, इसमें बहुत टाइम की आपको रिक्वायरमेंट नहीं होगी। तो चलिए जानते हैं कि आपको कौन-कौन से काम मिलने वाले हैं इस जॉब में। तो पहला है एसएमएस सेंडिंग प्रोजेक्ट, जिसमें आप क्लाइंट के हंड्रेड मैसेज एसएमएस जो है यानी कि वो एवरीडे सेंड करेंगे अपने मोबाइल एप्लीकेशन से, और साथ ही आपको सैलरी मिलेगी थ्री थाउजेंड पर मंथ और थ्री मंथ आपको कंटिन्यू इस पे काम करना होगा। वैकेंसी जो है फिफ्टी लोगों के लिए है। साथ ही सेकंड प्रोजेक्ट की बात करूँ तो रिकैप्च एंट्री प्रोजेक्ट्स है, इसमें आपको कोई टाइम लिमिट नहीं मिलेगी इस जॉब में और आप पेमेंट आपको आराम से मिल जाएगी। और सैलरी की बात करूँ तो यहाँ पे आपको ten thousand minimum maximum twenty thousand मिलेगी सैलरी। और साथ ही प्रोजेक्ट जो है एक साल तक कंटिन्यू रहेगा। वैकेंसी जो है फोर्टी लोगों की निकाली गई है। वहीं अगर मैं जॉब इन्फो की बात करती हूँ दोस्तों तो डिपार्टमेंट आपका रहेगा नेटवर्किंग, मार्केटिंग, कम्युनिकेशन, इंडस्ट्री रहेगी advertising, M R P R, events. तो दोस्तों अब आप इन जॉब्स के बारे में तो जान ही गए हैं। मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे रखा है, आप उस पर क्लिक करके shine.com पे जा करके आप अप्लाई कर सकते हो। वैसे तो क्वारंटाइन का टाइम चल रहा है और हम यहाँ पे आपके लिए जॉब्स लेकर आ रहे हैं ताकि आप घर बैठे आराम से कमा सको बिना इन्वेस्टमेंट के। तो दोस्तों अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि आपको हमारी जॉब्स की न्यू न्यू अपडेट्स मिलती रहें।